हेडर गाइज वेलकम टु माय चैनल खाना शाना आज हम सीखेंगे पैनकेक्स बनाना अगर आप नवी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर लिक कर दीजएगा तो चलते हैं इंग्रीडियंट्स के तरफ इं यानि अंडा हमने एक लिया है दूद हमारे पास है एक चौताई कप और वैनिला एक्स्ट्राक्ट यानि वैनिला एसंस हमने लिया हाफ टीव स्पून तो अब चलते हैं बैटर बनाने सबसे पहले हम एक बोल में एक डालेंगे और शुगर डालेंगे यह दोनों चीज़ें डाल कर हम अच्छे तरीके से हमाँ इसको मिक्स कर देंगे हमने इनको तब तक मिक्स करना है जब तक एग में जो शुगर जो है वह हमारे एग में डिजॉफ नहीं हो जाती अब जब यह मिक्स हो गए तो मैं इसमें वैनिला एक स्ट्रैक्ट अड़ कर रहे हूं और इसको दुबारा अच्छे से मिक्स कर रहे हूं है जब यह बहुक्त आप्स शेटी जाए तो हम इसमें आड करें गरें के मुल्क वन फोर्थ कब जितना और इसको अच्छे से मिक्स कर दें ही कि साज इंडियुन जैनि शुगर और वह सब अच्छे से मिक्स जाए अब बिकस दूद दालने की वज़द से बहुत पतला सा हो गया है तो इसको हमें क्यूंके पैनकेक्स के लिए थिक बैटर चाहिए तो हम इसमें अब सूजी आट करेंगे अब सूजी से हमारा यह होगा पैनकेक्स को स्टिक नहीं करेगी हमारे पैन पे अगर ने प्लिज़ नहीं डाली तो अ I cannot guarantee अगर आपको थोड़ा और थिक चाहिए या थोड़ा कम थिक चाहिए तो आगे पीछे थोड़ा सा कर सकते हैं अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे दूसरी तरह हमारा पान में हम घी आड़ कर लेंगा यहां पर हमने देखने हैं कि कंसिस्टेंसी जो है वह इस तरह क्यों ज़िए ना ज्यादा थेक ना जदा थिन अब तवे में मैंने घी आड़ किया वह था घी गरम था उसके ऊप रहने दें पतला चाहिए तो आप उसको ज़्यादा फेला के पतला करते हैं घी थोड़ा सा उपर भी डालने हैं और इसको हम टर्न कर देंगे अगैन मैंने मेक्षॉर किया कि नीचे कलर आ गया हो जब कलर आ गया तो तभी मैंने इसको टर्न किया है this is so beautiful so now our pancakes are ready to serve don't forget to like, share and subscribe to my channel I'll see you next time